प्रश्न चार, वर्गमूल निकालिए। प्रश्न चार है चार बटा इक्यासी, तो इसका वर्गमूल निकालना है। तो पहले हम चार का गुणनखंड करेंगे, तो चार का गुणनखंड करने पे आ जाएगा दो गुना दो, दो गुना दो क्या होता है चार, और इक्यासी का गुणनखंड करेंगे तो हो जाएगा तीन गुना तीन गुना गुना तीन गुना तीन। देखिए तो इक्यासी का जब गुणनखंड करेंगे तो आ जाएगा तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, यानी तीन तिहाई नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया क्या होता है इक्यासी। तो दोनों का गुणनखंड करके इस तरह लिख लेंगे। तो चार को लिख लेंगे दो गुना दो और इक्यासी को लिख लेंगे तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन। अब क्या निकालना है वर्गमूल, तो सबका जोड़ा लगा देंगे तो दो गुना दो हो जाएगा दो का वर्ग, दो गुना दो को क्या लिख लेंगे दो का वर्ग, और तीन गुना तीन को लिखेंगे तीन का वर्ग गुना, फिर तीन गुना तीन को लिख लेंगे तीन का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। तो वर्गमूल निकालना है तो चार बटा इक्यासी को अंडर रूट में लिखेंगे, तो अंडर रूट चार बटा इक्यासी बराबर हो जाएगा अंडर रूट दो का वर्ग बटा तीन का वर्ग गुना तीन का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। तो जब अंडर रूट हटाएंगे तो वर्ग भी हट जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा यहाँ पे दो बटा तीन गुना तीन, तो ये हो जाएगा इसका वर्गमूल। तो दो बटा तीन गुना तीन कितना होगा दो बटा नौ, तीन गुना तीन क्या होता है नौ, तो चार बटा इक्यासी का वर्गमूल हो जाएगा दो बटा नौ, क्योंकि दो का वर्ग चार होता है और नौ का वर्ग क्या होता है इक्यासी, नौ नौ इक्यासी होता है और दो दूना क्या होता है चार, तो चार का वर्गमूल हो गया दो और इक्यासी का वर्गमूल हो गया नौ, तो चार बटा इक्यासी का वर्गमूल हो जाएगा दो बटा नौ।
प्रश्न पाँच, सोलह बटा एक सौ उनहत्तर, सोलह बटा एक सौ उनहत्तर, तो इसका क्या निकालना है, वर्गमूल निकालना है। तो पहले इसका गुणनखंड करेंगे तो सोलह का गुणनखंड हो जाएगा दो गुना दो गुना दो गुना दो, देखिए दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना क्या होता है सोलह। अब एक सौ उनहत्तर, तो एक सौ उनहत्तर का जब गुणनखंड करेंगे तो एक सौ उनहत्तर दो से नहीं लगेगा, ना ही तीन से लगेगा, सीधा तेरह से लगेगा, क्योंकि तेरह गुना तेरह होता है एक सौ उनहत्तर। तेरह क्या है, अभाज्य संख्या है, तो तेरह से एक सौ उनहत्तर कट जाता है तेरह बार में, तो तेरह गुना तेरह होता है एक सौ उनहत्तर, तो एक सौ उनहत्तर का गुणनखंड हो जाएगा तेरह गुना तेरह। तो वर्गमूल निकालना है इसलिए सबका जोड़ा लगा देंगे, तो दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, दो गुना दो को लिख लेंगे दो का वर्ग, और तेरह गुना तेरह को लिख लेंगे तेरह का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। तो दो गुना दो को दो का वर्ग हो गया, फिर दो गुना दो को लिख लिए दो का वर्ग, और तेरह गुना तेरह हो गया तेरह का वर्ग। अब वर्गमूल निकालना है तो इसका अंडर रूट कर देंगे, सोलह बटा एक सौ उनहत्तर, तो अंडर रूट सोलह बटा एक सौ उनहत्तर बराबर हो जाएगा अंडर रूट दो का वर्ग गुना दो का वर्ग बटा तेरह का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। तो जब अंडर रूट हटाएंगे तो वर्ग भी सब पे हट जाएगा, तो क्या बचेगा, दो गुना दो बचेगा और बटा में तेरह। तो दो गुना दो होता है चार, यानी चार बटा तेरह। तो सोलह बटा एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल हो जाएगा चार बटा तेरह। सोलह का वर्गमूल चार होता है और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल होता है तेरह, तो सोलह बटा एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल क्या होगा, चार बटा तेरह।
प्रश्न छः, एक सौ छियानवे बटा पाँच सौ उनतीस, तो इसका क्या निकालना है? वर्गमूल। तो पहले एक सौ छियानवे का गुणनखंड करेंगे, फिर पाँच सौ उनतीस का गुणनखंड करेंगे। तो देखिए एक सौ छियानवे का गुणनखंड इस तरह से करेंगे, ठीक है। तो एक सौ छियानवे का गुणनखंड एक सौ छियानवे क्या से लगेगा? दो से, दो नौ अठारह, एक इधर गया तो सोलह हो गया, तो दो अठी सोलह, फिर दो से लग जाएगा, दो चौके आठ, दो नमा अठारह, फिर उनचास सात से लगेगा, सात सते उनचास। तो एक सौ छियानवे का गुणनखंड आ गया दो गुना दो गुना सात गुना सात। तो यहाँ पे लिख लेंगे दो गुना दो गुना सात गुना सात। अब पाँच सौ उनतीस का गुणनखंड करेंगे। तो देखिए पाँच सौ उनतीस का गुणनखंड कर लेते हैं। तो पाँच सौ उनतीस जो है दो से नहीं लगेगा, ना ही तीन से लगेगा, ठीक है, सीधा तेईस से लगेगा। किससे लगेगा? तेईस से, क्योंकि तेईस गुना तेईस होता है पाँच सौ उनतीस। तो तेईस क्या है? अभाज्य संख्या है, तो अभाज्य संख्या से ही लगाना है। तो दो तीन पाँच सात ये सबसे नहीं लगेगा, सीधा तेईस से लग जाएगा, क्योंकि तेईस गुना तेईस होता है पाँच सौ उनतीस। तो पाँच सौ उनतीस का गुणनखंड हो गया तेईस गुना तेईस, तेईस गुना तेईस। अब वर्गमूल निकालना है तो जोड़ा लगा देंगे, तो दो गुना दो को लिखेंगे दो का वर्ग, सात गुना सात को लिख लेंगे सात का वर्ग, बटा तेईस गुना तेईस को लिख लेंगे तेईस का वर्ग, इस तरह लिख लेंगे। तो वर्गमूल निकालना है तो इसको अंडर रूट में कर देंगे एक सौ छियानवे बटा पाँच सौ उनतीस को, यानी अंडर रूट एक सौ छियानवे बटा पाँच सौ उनतीस बराबर हो जाएगा अंडर रूट दो का वर्ग गुना सात का वर्ग बटा तेईस का वर्ग।
इस तरह लिख लेंगे। अब अंडर रूट हटाएंगे तो वर्ग भी हट जाएगा सब पे, तो बचेगा दो गुना सात बटा तेईस। वर्ग हट जाएगा अंडर रूट हटाएंगे तो, तो दो गुना सात कितना हो गया चौदह, सात दूना चौदह हो गया और बटा तेईस, यानी एक सौ छियानवे बटा पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल हो गया चौदह बटा तेईस। तो एक सौ छियानवे का वर्गमूल हो गया चौदह और पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल हो गया तेईस। तो इस तरह से प्रश्न छः हल करेंगे।